Hello students, this is Bhawna Tiwari and I welcome you to the digital platform of Apex classes. तो हम लोगों ने हमारा जो चैप्टर है वो चैप्टर हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है। हम लोगों ने शुरुआत की थी Atomic Theory से, हम लोगों ने एटम के स्ट्रक्चर्स देखे थे, हम लोगों ने पढ़ा था। आ, सबसे पहले शुरुआत की थी डेल्टन की थ्योरी से। डेल्टन ने एटम डिस्कवर किया था, फिर उसने डेल्टन ने अपनी थ्योरी बताई थी, वो फेल हो गई थी, उसकी क्या लिमिटेशंस थी, ठीक है। और उसके बाद में हम लोगों ने देखा था जे जे थॉम्सन की थ्योरी, उन्होंने इलेक्ट्रॉन डिस्कवर किया था, फिर उन्होंने उसके हिसाब से अपनी थ्योरी दी थी, उसके लिमिटेशंस निकले। रदरफोर्ड ने गोल्ड फॉइल एक्सपेरिमेंट किया, उसके हिसाब से उन्होंने अपनी ऑब्जर्वेशन के हिसाब से थ्योरी दी कि एटम का स्ट्रक्चर कैसा है, क्या है उसके अंदर, उसकी भी लिमिटेशंस थी। फिर नील बोहर ने अपनी थ्योरी दी, नील बोहर ने अपना दिया स्ट्रक्चर क्या है, कैसा होता है, ठीक है, उनकी कुछ कुछ लिमिटेशंस थी। अच्छा, अब इसके बाद हम लोगों ने देखा था पीरियोडिक क्लासिफिकेशन। स्ट्रक्चर समझने के बाद हम लोगों ने देखा एलिमेंट्स का पीरियोडिक क्लासिफिकेशन, कि उनको क्लासिफाई कैसे किया गया। इतने सारे एलिमेंट्स हैं, उनको क्लासिफाई करना ज़रूरी है, क्योंकि अगर क्लासिफाई नहीं होंगे तो फिर उनको स्टडी करना जो है वो मुश्किल हो जाएगा। तो हम लोगों ने पीरियोडिक क्लासिफिकेशन देखा। सबसे पहले डॉबरनियर ने किया था अपने ट्रायड्स के अंदर। ट्रायड्स में क्या किया था उन्होंने, दो एलिमेंट्स का एवरेज सेकंड वाले के बीच का, सेकंड वाले के बराबर होगा। फर्स्ट और लास्ट एलिमेंट के एटॉमिक वेट का आप एवरेज निकालो, वो सेकंड वाले के बराबर होगा। वो ज़्यादा एलिमेंट्स पर नहीं कर पाए। फिर हमने देखा था न्यूलैंड के ऑक्टेव्स, ठीक है, हर एट्थ एलिमेंट जो है वो फर्स्ट एलिमेंट के उसकी प्रॉपर्टीज सिमिलर होंगी। उसकी लिमिटेशंस थी कि वो ज़्यादा एलिमेंट्स को, वो जब नए एलिमेंट डिस्कवर हुए तो उनको अपने ऑक्टेव्स में सेटल नहीं कर पाए। मेंडलीव्स पीरियोडिक टेबल जो बहुत अच्छी थी, बहुत इंपॉर्टेंट थी, ठीक है, उसके कई सारे अचीवमेंट थे। उन्होंने एटम्स को अरेंज तो किया ही किया था, साथ में उन्होंने जो एटम्स आगे डिस्कवर होने वाले हैं, जो हुए भी नहीं थे, उनकी प्रेडिक्शन भी पहले से करके रखी थी कि क्या उनकी प्रॉपर्टीज होगी, क्या होगा, ठीक है। उसके बाद में हम लोगों ने देखा था फाइनली जो मॉडर्न पीरियोडिक टेबल है वो हम लोगों ने देखी थी। मॉडर्न पीरियोडिक टेबल के अंदर क्या, कैसे जो मेंडलीव्स की जो कमियां थी उसको उस पीरियोडिक टेबल ने कैसे पूरा किया था। ऑलराइट, सो अभी हम लोग को देखने हैं revision questions of atomic theory and periodic classification. आज हम लोग कुछ क्वेश्चंस देखेंगे और नेक्स्ट क्लास में भी हम कुछ क्वेश्चंस देखेंगे और कई सारे कंसेप्ट जो हैं वो पूरे करेंगे हम लोग, ठीक है। देखो, अब रिवीजन क्वेश्चंस की मैं बात करूं तो आपको पहले तो एक डाउट मैं क्लियर करना चाहूंगी जो मैंने देखा था, स्टूडेंट्स थोड़ा कंफ्यूज इसके अंदर हो रहे हैं। मैंने देखा कुछ स्टूडेंट्स जो है ना इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, जब मैं डॉबरनियर्स के ट्रायड्स पढ़ा रही थी या फिर जो भी न्यूलैंड के पढ़ा रही थी, मेंडलीव के पढ़ा रही थी ना, जिस टाइम पे डॉबरनियर, न्यूलैंड और मेंडलीव, इन तीनों ने अपना क्लासिफिकेशन किया था एटॉमिक वेट के अकॉर्डिंग। तो उन टेबल के अंदर क्या था ना, एलिमेंट लिखा हुआ है और एलिमेंट के जस्ट पास में उसका एटॉमिक वेट लिखा हुआ है। तो स्टूडेंट्स एटॉमिक वेट को देखकर उनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कर रहे थे।
एटॉमिक वेट को देखकर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कर रहे थे। तो ये तो सबसे बड़ी गलती आप कर रहे हो बेटा कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन एटॉमिक वेट से नहीं होता है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन एटॉमिक नंबर से होता है। जिस टाइम पर इन तीनों ने अपना डॉबरनियर, न्यूलैंड और, अ, मेंडलीव ने अपना क्लासिफिकेशन किया था ना, उस टाइम पर सब एटॉमिक पार्टिकल्स जो है ना, ये प्रोटॉन्स, इलेक्ट्रॉन, ये सब एग्जिस्ट नहीं करते थे, मतलब एग्जिस्ट तो करते थे पर डिस्कवर नहीं हुए थे, मेरा मतलब ये है, ठीक है। तो उस टाइम पर उनकी नॉलेज उनको नहीं थी, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन या इन सब की नॉलेज नहीं थी। The only basis which was left was atomic weight. उनके पास में सिर्फ एक ऑप्शन एटॉमिक वेट ही था, तो इसलिए वो एटॉमिक वेट को ही देखकर वो अरेंज कर रहे थे, ठीक है। लेकिन इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो है वो एटॉमिक वेट से नहीं होती है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का मतलब क्या है? इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का मतलब ये है किसी एटम के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन हैं और वो इलेक्ट्रॉन, अ, शेल्स में कैसे डिस्ट्रीब्यूटेड है, फर्स्ट शेल में कितने हैं, सेकंड में कितने हैं, थर्ड में कितने, ऐसे होता है ना, ये होता है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करने के लिए आपको नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पता होने चाहिए ना। Atomic weight number of electrons है ही नहीं, आप उससे क्यों कर रहे हो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन? एटॉमिक वेट जो है वो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन नहीं है। एटॉमिक वेट का मतलब ये कि एक एटम का वेट कितना है, वजन कितना है उसका, ये है एटॉमिक वेट। आपको अगर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करना है तो उसके लिए हमें एटॉमिक नंबर लेना होगा, ठीक है, क्योंकि एटॉमिक नंबर क्या है, कोई न्यूट्रल एटम के अंदर atomic number is the number of proton as well as number of electron, ठीक है। एक कोई न्यूट्रल एटम अगर हम लेते हैं, उसके अंदर अगर आपको इलेक्ट्रॉन निकालने हैं, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, तो आप क्या देखोगे, उसका एटॉमिक नंबर, क्योंकि वो एटॉमिक नंबर जो है ना वही नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है उसके लिए, ठीक है। तो आप एटॉमिक नंबर से इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करो, एटॉमिक वेट से नहीं। ऑलराइट, नाउ रिवीजन क्वेश्चंस देखते हैं हम लोग, शुरू करें कुछ क्वेश्चंस और फिर उसके बाद में हम लोग, अ, नेक्स्ट क्लास में भी और भी क्वेश्चंस देखेंगे। आज हम थोड़े इजी से लेते हैं, थोड़े थोड़े रिवाइज हो जाएगा आपका। Alright, which radiation did Rutherford use in his experiment? Rutherford ने एक्सपेरिमेंट किया था, कौन सी रेडिएशन थी? दिस इज अल्फा, एक्चुअली इसका सिंबल ऐसा था अल्फा, दिस इज बीटा, इसको बीटा पढ़ते हैं ऐसे, फिर वी और X, alpha beta V and X. Now कौन सी रेडिएशन जो थी, अ, रदरफोर्ड ने अपने एक्सपेरिमेंट में यूज करी थी? आपको याद होगा अल्फा पार्टिकल्स उसने स्ट्राइक करवाए थे। So the correct answer is alpha, ठीक है। और अल्फा पार्टिकल के बारे में हमने क्या कहा था, अल्फा पार्टिकल जो है इनका जो <clears throat> ये पॉजिटिव चार्ज्ड पार्टिकल्स होते हैं, क्या होते हैं ये, पॉजिटिव चार्ज्ड पार्टिकल्स होते हैं ये, ठीक है। नाउ नेक्स्ट, <clears throat> उसके बाद में हम लोग को नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which is the smallest particle of a substance? Very easy question, बहुत बेसिक हमने इस चैप्टर पढ़ा है। किसी सब्सटेंस का सबसे स्मॉलेस्ट पार्टिकल क्या होता है, मॉलिक्यूल, एटम, एलिमेंट या फिर कंपाउंड। सबसे स्मॉलेस्ट पार्टिकल क्या होता है? Obviously you all know it, it is atom. Atom जो है वो सबसे स्मॉलेस्ट पार्टिकल है। आपके एटम से भी स्मॉल क्या है, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन, वो उसके सब एटॉमिक पार्टिकल है, पर वो इस ऑप्शन में नहीं दे रखे, तो इनमें सबसे छोटा कौन सा है, एटम ही है, ठीक है। तो the smallest particle of a substance is atom.
All right, so these are questions. अच्छा, एक चीज ये अल्फा पार्टिकल वाले को मैं याद दिला थोड़ा सा रदरफोर्ड वाले के अंदर कि रदरफोर्ड एक्सपेरिमेंट में उसने यूज किया था अल्फा पार्टिकल्स, और alpha particle positive charge particles होते हैं, ठीक है। उनका जो मास है वो ट्वाइस होता है प्रोटॉन से और चार्ज जो है वो फोर टाइम्स होता है। ये आपको याद रखनी है चीज। Alright, now next, van der Waals radius is dash than covalent radius. Blank दे रखा है, van der Waals radius is smaller, larger, same या none of these. Van der Waals radius और कोवेलेंट रेडियस को कंपेयर करने को हमें कहा गया है। अब दोनों में से वैन डर वॉल रेडियस जो है वो कोवेलेंट रेडियस से स्मॉलर है, लार्जर है, सेम uh, है या कुछ भी नहीं है, ये बताओ आप। ये तो बताओ बताओ और साथ में रीजन भी बताओ कि अगर स्मॉलर है तो क्यों स्मॉलर है, लार्जर है तो क्यों लार्जर है, सेम है तो क्यों सेम है। ये हमने पढ़ा था लास्ट क्लास में, हमारा लास्ट टॉपिक यही था, van der Waals radius. Van der Waals radius is dash than covalent radius. As you all know, हम लोग अगर आपको याद है, van der Waals radius is larger than covalent radius. Covalent radius से वैन डर वॉल रेडियस बड़ा होता है। अच्छा, अब क्यों बड़ा होता है? क्योंकि देखो डायग्राम में आपको याद होगा ये आपका कोवेलेंट रेडियस है। कोवेलेंट रेडियस मतलब जब दो एलिमेंट्स, दो एटम्स जो हैं कंबाइन हो रखे हैं कोवेलेंटली, ठीक है, तो उनके सेंटर के बीच का हम लोग डिस्टेंस लेते हैं और उसका हम लोग हाफ करते हैं, है ना। और कोवेलेंट वैन डर वॉल रेडियस में क्या होता है, ऐसे एक और मॉलिक्यूल कोई होगा, ठीक है, इन दोनों के सेंटर का हम लोग हाफ लेते हैं, तो वो जो सेंटर का जो डिस्टेंस है ना वो कोवेलेंट रेडियस के अंदर वो कम है बहुत। क्यों कम है? क्योंकि वो जो दोनों एटम्स हैं वो ऐसे मर्ज हो रखे हैं, ओवरलैप कर रहे हैं एक दूसरे के ऊपर, देख रहे हो आप, एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप कर रहे हैं, ठीक है। तो ऑब्वियसली उनके सेंटर का बीच का डिस्टेंस जो है वो कम है, और वैन डर वॉल रेडियस के अंदर वो ओवरलैप नहीं कर रहे हैं, वो दूर पर हैं, ऐसे हल्के डिस्टेंस पर हैं, तो ऑब्वियसली उनका डिस्टेंस बढ़ गया है सेंटर के बीच का, ठीक है। तो वैन डर वॉल रेडियस जो होगा वो कोवेलेंट रेडियस से आपका बड़ा होगा। So van der Waals radius is larger than covalent radius. All right, clear? ठीक है, चलो नेक्स्ट। रीजन हो गया, ऑप्शन हम पास लिया लार्जर होता है, और क्यों लार्जर होता है वो भी हम लोगों ने देख लिया। अब देखो, energy given to isolate electron from a neutral atom is, किसी न्यूट्रल एटम से एक इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए जो एनर्जी हम देते हैं उसे आइसोलेट मतलब यहाँ पर रिमूव है, ठीक है। एक इलेक्ट्रॉन, एक एटम है <clears throat> न्यूट्रल एटम, उस न्यूट्रल एटम से हमें एक इलेक्ट्रॉन को सेपरेट करना है, निकालना है, तो उस एक इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए जो एनर्जी हमें देनी रहती है वो क्या है? Is it electron gain enthalpy और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी और आयोनाइजेशन एनर्जी और excitation energy? What is it? Electron gain enthalpy, electronegativity, ionization enthalpy और एक्साइटेशन एनर्जी।
All right, we all know कि हम लोगों ने पढ़ा था ये क्या है, आयोनाइजेशन एंथैल्पी। हमने आयोनाइजेशन एंथैल्पी की डेफिनेशन हमने क्या देखी थी कि कोई न्यूट्रल एटम है, उसके अंदर से हमको एक इलेक्ट्रॉन निकालना है, एक इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए जो हमको एनर्जी देनी पड़ रही है उसे हम क्या कहते हैं, आयोनाइजेशन एंथैल्पी। ऑलराइट, ये हो गया आपका आयोनाइजेशन एंथैल्पी। अच्छा, बाकी भी जरा अगर आपको याद है तो बता दो, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी क्या थी? What was electron gain enthalpy? Ionization enthalpy तो क्या थी, किसी न्यूट्रल एटम से एक इलेक्ट्रॉन हमको निकालना है, उसको निकालने के लिए हमको देनी पड़ेगी एनर्जी, और वो एनर्जी को हमने क्या कहा था, आयोनाइजेशन एंथैल्पी। आई थिंक आपको ये दो तो पता होंगे, ये वर्ड हमने पढ़ा है पर ये वर्ड का मतलब आपको शायद नहीं पता होगा, एक्साइटेशन एनर्जी, इसको भी मैं समझा दूंगी अभी। पहले तो इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी क्या था, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी हमने क्या कहा था कि एक न्यूट्रल एटम जब इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता है और वो बनता है नेगेटिव आयन या एनायन, उस टाइम पर वो एनर्जी रिलीज करता है, और वो जो एनर्जी रिलीज करता है उस एनर्जी को हम क्या कहते हैं, इलेक्ट्रॉन गेन। नाम में ही आ रहा है ना गेन, एक इलेक्ट्रॉन लेते टाइम जब उसने गेन किया, ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन, उस टाइम पर जो एनर्जी रिलीज हुई, इलेक्ट्रॉन मतलब तो इलेक्ट्रॉन गेन मतलब ले रहा है, एंथैल्पी मतलब एनर्जी, तो इलेक्ट्रॉन लेते टाइम कितनी एनर्जी निकल रही है उसको हमने क्या कह दिया, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी। ना व्हाट वाज इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, क्या बोलोगे आप, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है? What was electronegativity? So electronegativity is the property of an element by virtue of which it attracts the electron pair towards it in a covalent bond. किसी कोवेलेंट बॉन्ड के अंदर, फॉर एग्जांपल क्या एग्जांपल लिया था हमने, HCl लिया था, और HCl में ये बॉन्ड है, इसके अंदर क्या बॉन्ड के अंदर एक्चुअली है क्या, दो इलेक्ट्रॉन्स हैं आपके ऐसे, ठीक है, इलेक्ट्रॉन पेयर है। तो इस पूरी पूरी इलेक्ट्रॉन पेयर को अपनी तरफ खींच लेना, अट्रैक्ट कर लेने वाली प्रॉपर्टी को कहा जाता है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। और जो एलिमेंट करता है ऐसा, जो खींचता है, उसको हम क्या कहते हैं, electronegative element. Alright, so this was your electronegativity. Ionization enthalpy हमने देख लिया। नाउ एक्साइटेशन एनर्जी क्या होता है, व्हाट इज एक्साइटेशन एनर्जी? देखो, जब हम लोगों ने एक्चुअली, ऐसा नहीं कि हम लोगों ने ये पढ़ा नहीं है, ये हम लोगों ने पढ़ा है, बट शायद मैंने ये वर्ड नहीं बताया था एक्साइटेशन एनर्जी, अभी बता देती हूँ आपको। देखो, याद है आपको हमने कहा था नील बोहर के मॉडल के अंदर हमने कहा था कि अगर आप किसी इलेक्ट्रॉन को एनर्जी दोगे ना तो वो अपने ऑर्बिट से, फॉर एग्जाम्पल ये आपका न्यूक्लियस है, ये आपके ऐसे शेल हैं, ठीक है, इलेक्ट्रॉन जो है वो यहाँ पर है, एक कोई इलेक्ट्रॉन, अब अगर इसको आप एनर्जी दे दोगे तो एनर्जी देने के बाद ये जंप करके दूसरे ऑर्बिट में जा सकता है, है ना। तो हमने इसे क्या कहा था, एब्जॉर्प्शन। इस प्रोसेस को हमने क्या कहा था, एब्जॉर्प्शन। और फिर जब वो वापस एनर्जी रिलीज करके नीचे आएगा तो उसको हमने क्या कहा था, हमने उस, यहाँ पर तो हो गया आपका एब्जॉर्प्शन हो गया, और फिर आपका हो गया एमिशन।
है ना। पहले एनर्जी एब्जॉर्ब करी, जंप करके ऊपर वाले ऑर्बिट में चला गया, ऊपर फर्स्ट से सेकंड में चला गया या थर्ड में चला गया या फोर्थ में चला गया, जिसमें भी, ठीक है, जितनी एनर्जी मिली है उसके हिसाब से वो जंप करके चला गया ऊपर। फिर जब वो वापस नीचे आएगा तो नीचे आते टाइम हमने क्या कहा था, एमिशन होता है। अच्छा, अब उस एनर्जी को जो हमने एनर्जी दी, एनर्जी गिवन टू इलेक्ट्रॉन, इसको प्रॉपरली अगर मैं बताऊं, all right, energy given to electron by which it jumps from lower orbit to higher orbit. जब, जब किसी जो एब्जॉर्प्शन हो रहा था ना, इलेक्ट्रॉन ने एनर्जी एब्जॉर्ब करी और एनर्जी एब्जॉर्ब करने के बाद वो लोअर ऑर्बिट से हायर ऑर्बिट चला गया। मतलब मान लो फर्स्ट में था वो, तो फर्स्ट से उसको आपने एनर्जी दी, फर्स्ट ऑर्बिट से वो जंप करके सेकंड में चला गया या थर्ड में चला गया या फोर्थ में चला गया, मतलब हायर ऑर्बिट में चला गया वो, है ना। तो उस एनर्जी को क्या कहते हैं, एक्साइटेशन एनर्जी। जो एनर्जी हमने दी ना, जिसकी वजह से एक्साइट होकर वो जंप करके चला गया ऊपर ऑर्बिट के अंदर, ठीक है, उस एनर्जी को कहा जाता है एक्साइटेशन एनर्जी। ये प्रोसेस आप जानते हो पर शायद ये नाम मैंने नहीं बताया था आई गेस, तो ये ध्यान रखना आप। एक्साइटेशन एनर्जी का मतलब क्या होता है कि हमने जो एब्जॉर्प्शन करवाया था ना, उस टाइम हम कुछ एनर्जी दे रहे तभी करेगा ना वो एब्जॉर्प्शन, तो उस एनर्जी को कहते हैं हम excitation energy. Alright, so this was, अब हम लोग बढ़े जरा हमारे आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Now next question is which element has highest electronegativity. इनमें से सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो है वो किसकी है? सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट जो है वो आपका होता है फ्लोरीन। बाय द वे इन सब में अगर आप कंपेयर करो तो आपको पता है, देखो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो है ना वो जब आप, अ, पीरियड में मूव करते हो लेफ्ट टू राइट तो इंक्रीज करती है, ठीक है, सबसे ज्यादा इंक्रीज करती है। अच्छा, अब इनमें से पीरियड के अंदर सबसे कोने में कौन सा था? फ्लोरीन था। अगर आपको ऐसे भी नहीं पता, अगर आपको टेबल में याद नहीं है कि फ्लोरीन कहाँ था, तो आप क्या कर सकते हो, आप इन सबका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करके देख लो। आपको ग्रुप और पीरियड निकालना आता है। हाइड्रोजन जो है उसका एटॉमिक नंबर वन है, तो वो तो आपका सबसे पहले पहले इधर की साइड था, ठीक है। सोडियम का क्या है, टू एट वन, ठीक है, ये कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। फिर कैल्शियम का एटॉमिक नंबर होता है ट्वेंटी, कैल्शियम का एटॉमिक नंबर ट्वेंटी है, तो उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कितना होगा, टू एट एट टू, ठीक है। अब देखो, और फ्लोरीन की बात करूं मैं, फ्लोरीन का कितना हो जाएगा, टू सेवन। फ्लोरीन का एटॉमिक नंबर होता है नाइन, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गया टू सेवन। देख लिया हमने। अब जरा देखो इनकी पोजीशन मैं मार्क करती हूँ, हाइड्रोजन तो सबसे आगे आगे रहेगा, पता ही है हमको, सबसे पहला एटॉमिक नंबर हाइड्रोजन का है, तो वो सबसे आगे आगे। इस ऑप्शन को तो आप हटा दो, ये तो एकदम उस साइड है। इलेक्ट्रोनेगेटिव जो जितना राइट साइड में होएगा ना उतना इलेक्ट्रोनेगेटिव होएगा, क्योंकि हमने हमको याद है कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पीरियड में जब हम लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो है वो बढ़ती है, मतलब यहाँ वाले तो कैंसिल, तो हाइड्रोजन को तो पहली ऑप्शन से हटा दो, ये तो एकदम आगे आगे है। सोडियम की बात करें, सोडियम भी उसका देखो फर्स्ट वर्स्ट फर्स्ट इलेक्ट्रॉन, मतलब वो एकदम आगे आगे वाले पीरियड के अंदर ही है, ठीक है, इसको भी हटा दो, ठीक है। कैल्शियम देखो, कैल्शियम के आगे पीछे लगा हुआ है दो इलेक्ट्रॉन्स, आउटर मोस्ट शेल में दो इलेक्ट्रॉन्स है, मतलब वो सेकंड पीरियड के अंदर है, तो ठीक है, इसको भी हटा दो। बचा कौन? फ्लोरीन। फ्लोरीन के आगे आउटर मोस्ट शेल में इलेक्ट्रॉन है सेवन, इसका मतलब वो एकदम एंड वाले ग्रुप में, सेवनटीन्थ ग्रुप में है, मतलब एकदम राइट साइड में कौन है? फ्लोरीन है। आप समझ रहे हो मैंने क्या किया? ये फर्स्ट ग्रुप के अंदर है, ये भी फर्स्ट ग्रुप के अंदर है, ये सेकंड ग्रुप के अंदर है और ये आपका सेवनटीन्थ ग्रुप के अंदर है, ठीक है। तो जो सबसे राइट साइड में होएगा, एकदम पीछे पीछे होएगा, वो सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होएगा। तो इन चारों ऑप्शन में से fluorine is the most electronegative element. By the way, अगर और भी कोई ऑप्शन आता तो आप ये चीज ध्यान रखो, fluorine is the most electronegative element. जितने भी 118 एलिमेंट एग्जिस्ट करते हैं उनमें से अगर सबसे ज्यादा कोई इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, that is fluorine, most electronegative element, most electronegative element सबसे ज्यादा फ्लोरीन है। और फ्लोरीन के बाद अगर इसके बाद कोई है तो वो है ऑक्सीजन, सबसे ज्यादा फ्लोरीन, सेकंड नंबर पे ऑक्सीजन, ठीक है। तो ये है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का sequence. Alright, now in periodic table, next question देखो, in periodic table on moving down a group atomic size, atomic size मतलब एटॉमिक रेडियस ही आप मानो, ठीक है। पीरियोडिक टेबल के अंदर जब आप ग्रुप में नीचे की तरफ जा रहे हो, मतलब ऊपर से नीचे की तरफ जब आप जा रहे हो, तो एटॉमिक साइज जो है, एटॉमिक रेडियस जो है, उसमें क्या चेंज आएगा? वो डिक्रीज रहेगा होगा, ठीक है, कांस्टेंट रहेगा, कांस्टेंट मतलब कोई चेंज नहीं, सब बराबर, ठीक है। रिमेन्स इरेगुलर, इरेगुलर मतलब कोई फिक्स पैटर्न नहीं है, कभी इंक्रीज हो रहा है कभी डिक्रीज हो रहा है, या फिर लास्ट ऑप्शन इज इंक्रीज होगा। तो एटॉमिक रेडियस जो है वो क्या होगा, कैसा पैटर्न फॉलो करेगा, डिक्रीज करेगा, कुछ नहीं होगा, कांस्टेंट रहेगा, ना इंक्रीज कर रहा है ना डिक्रीज कर रहा है, इरेगुलर रहेगा मतलब कभी इंक्रीज कभी डिक्रीज, कोई फिक्स पैटर्न नहीं है, या फिर इंक्रीज करेगा, क्या होगा और क्यों होगा, रीजन भी आप बताएँगे कि इंक्रीज डिक्रीज जो भी कर रहा है, रेगुलर रह रहा है, साथ में रीजन भी बताओगे आप मुझे।
ऑल राइट, आई होप ये सबको पता है। हम सबसे पहली प्रॉपर्टी हम लोगों ने पढ़ी थी एटॉमिक रेडियस। एटॉमिक रेडियस जब हम ग्रुप के अंदर ऊपर से नीचे की तरफ मूव करते हैं तो एटॉमिक रेडियस आपका इंक्रीज होता है, ठीक है। अब इंक्रीज क्यों होता है? इंक्रीज होने का रीजन ये है क्योंकि आपका जो, अ, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज जो है ना वो क्या हो रहा है, कम हो रहा है। अच्छा, वो भी आप नहीं जानो तो आप क्या कह दोगे, ग्रुप में जब हम नीचे जा रहे हैं ना, ऐसे ऐसे शेल्स बढ़ते जा रहे हैं, बढ़ रहे हैं ना, एक शेल, दो शेल, तीन शेल, चार शेल। तो अगर शेल्स कंटिन्यू बढ़ते जा रहे हैं, शेल बढ़ने का मतलब क्या है, साइज बढ़ रहा है ना एटम का, ठीक है, एक एक शेल बढ़ता जा रहा है, ठीक है। तो इसलिए ग्रुप के अंदर जब आप ऊपर से नीचे की तरफ मूव करोगे तो आपका एटॉमिक साइज या एटॉमिक रेडियस जो है वो इंक्रीज करेगा। ऑल राइट, आई होप ये क्लियर हो गया है ये, ठीक है। Now next question, next question is your what name was given to the members of eighteenth group. ये चीजें मैंने आपको फीचर्स जो हमने मॉडर्न पीरियोडिक टेबल की फर्स्ट क्लास जो थी हमारी, ठीक है, जिसमें हम लोगों ने सिर्फ फीचर्स पढ़े थे, कोई ट्रेंड्स वगैरह नहीं, सिर्फ फीचर्स देखे थे हम लोगों ने, अ, मॉडर्न पीरियोडिक टेबल के, कि टेबल के अंदर क्या-क्या चीजें हैं। तो हमने कहा था कि इस एलिमेंट को एस ब्लॉक कहा है, इसको डी, इसको पी, ऐसे करके हमने कहा था, ठीक है। तो मैंने आपको पर्टिकुलरली ग्रुप्स के नाम भी बताए थे, अगर आपको याद हो तो मैंने ग्रुप्स के नाम भी बताए थे, जिसके अंदर थर्टींथ ग्रुप को कहा था मैंने, वो स्टार्ट हो रहा था बोरॉन से, तो हमने कहा था बोरॉन फैमिली। फोर्टींथ ग्रुप को कहा था ये स्टार्ट हो रहा है कार्बन से, तो कार्बन फैमिली। फिफ्टींथ ग्रुप स्टार्ट हो रहा है ऑक्सीजन से, तो ऑक्सीजन फैमिली। इस तरह से हम लोगों ने कहा था, ठीक है। सॉरी, फोर्टींथ ग्रुप नाइट्रोजन से, तो नाइट्रोजन फैमिली। फिर, फिर, अ, अ, शुरू करते थर्टीन से। सबसे पहले थर्टींथ ग्रुप बोरॉन से स्टार्ट हो रहा तो boron family. Fourteenth group carbon से स्टार्ट हो रहा है तो कार्बन फैमिली। फिफ्टींथ ग्रुप नाइट्रोजन से स्टार्ट हो रहा है था तो नाइट्रोजन फैमिली। सिक्सटींथ ग्रुप आपका स्टार्ट हो रहा था ऑक्सीजन से तो ऑक्सीजन फैमिली। फिर सेवनटीन्थ ग्रुप था फ्लोरीन। इन सबको चारों को तो हमने फर्स्ट एलिमेंट के हिसाब से नाम दिया था, boron family, carbon family, nitrogen family, oxygen family. Seventeenth group start हो रहा था फ्लोरीन से और एटीन्थ ग्रुप जो है वो आपका स्टार्ट हो रहा था हीलियम से, ठीक है। तो ये पूछ रहे हैं एटीन की, मैंने सारे इसलिए लिख दिए क्योंकि अगर एटीन ग्रुप का पूछा है तो हो सकता है किसी और का भी पूछ ले, हो सकता है एग्जाम में आपको पूछ ले, बताओ थर्टीन ग्रुप का बताओ क्या नाम था, एटीन्थ का बत-, पूछ लिया तो हो सकता है कि सिक्सटीन्थ का पूछ ले, सेवनटीन्थ का पूछ ले। तो इनका तो चारों का तो नाम फर्स्ट एलिमेंट के हिसाब से है, ठीक है, लेकिन फ्लोरीन इसका नाम था, सेवनटीन्थ ग्रुप का नाम था हैलोजन फैमिली, ठीक है। और एटीन्थ ग्रुप मेन जो क्वेश्चन में पूछ रहा है, अगर आपको याद हो, इन सबको सारे ग्रुप को हमने क्या कहा था, या तो आप कह दो नोबल गैसेस या फिर कह दो इनर्ट गैसेस, ठीक है। तो एटीन्थ ग्रुप का नाम क्या था, नोबल गैसेस या फिर इनर्ट गैसेस, नोबल गैसेस या इनर्ट गैसेस। अब क्यों हमने नोबल गैस या इनर्ट गैस कहा था इनको? हमने इसलिए कहा था क्योंकि ये गैसेस जो हैं, अगर आप इनका इलेक्ट्रॉन, अगर मैंने आपको बताया भी था, अगर आपको याद करो, जरा रिवाइज करो, कोशिश करो कि इन ग्रुप्स के अगर मैं वैलेंसी निकालने की कोशिश, इनकी वैलेंस सबकी जीरो है। क्यों जीरो है? क्योंकि इनके ऑक्टेट ऑलरेडी फिल्ड है, ठीक है। इनके सबके मतलब आउटर मोस्ट शेल एकदम फिल्ड है। हीलियम के आउटर मोस्ट शेल में दो इलेक्ट्रॉन है, दो से ज्यादा और क्या डालोगे आप, फर्स्ट शेल में दो ही आते हैं, ठीक है। फिर मैं बात करूं नियॉन, नियॉन का एटॉमिक नंबर टेन है, हीलियम के नीचे जो आता है ना वो नियॉन आता है, ठीक है। नियॉन, नियॉन का एटॉमिक नंबर टेन है, टू एट, पूरा फिल्ड है, इसमें और, और क्या ऐड करोगे आप, ठीक है। तो ये जो एटम्स हैं ये एकदम इनकी वैलेंसी पूरी फिल्ड होती है, मतलब कोई इनकी, इनकी वैलेंसी जीरो होती है, ये कोई इनको इलेक्ट्रॉन ना लेने की जरूरत है ना देने की जरूरत है, ठीक है, एकदम स्टेबल है ये अपने, इसलिए इन्हें कहा जाता है इनर्ट गैसेस। इनर्ट मतलब ये किसी से रिएक्ट करती नहीं है। अब क्यों करेंगी, कर, कर, जरूरत भी क्या है इनको रिएक्ट करने की? एटम्स कोई अगर किसी साथ में रिएक्ट कर रहा है, बॉन्ड बना रहा है, तो अपने फायदे के लिए बना रहा है, वो मजे नहीं आ रहे उसको। उसको क्या करना है, स्टेबल होना है, अपने अपने ऑक्टेट को या डुप्लेट को कंप्लीट करना है, अपने शेल को कंप्लीट करना है, पूरा भरना है, इसके लिए, अ, वो, अ, कंपाउंड्स बनाते हैं। अब इनका तो ऑलरेडी फिल्ड है, इनके आउटर मोस्ट शेल एकदम फिल्ड है, तो इनको किसी से रिएक्ट करने की क्या जरूरत है, इसलिए इन्हें कहा जाता है इनर्ट गैसेस। ऑलराइट, ये हो गया। नाउ लास्ट क्वेश्चन देखो, what are the other names, uh, what are the other names of D block and F block elements? D block और F block elements के और नाम क्या थे? तो हमको आपको याद होगा D block को हमने कहा था ट्रांजिशन एलिमेंट्स, डी ब्लॉक को कहा था ट्रांजिशन एलिमेंट्स, और एफ ब्लॉक का नाम दूसरा था इनर ट्रांजिशन एलिमेंट्स। इनर क्यों कहा गया था? क्योंकि डी ब्लॉक के अंदर से ही हम लोग लैंथेनाइड्स और एक्टिनाइड्स को निकाल के, याद है आपको पीरियोडिक टेबल पूरी ऐसी, और उनमें से निकाल के दो ग्रुप्स को नीचे ऐसे रखा हुआ था, और वो नीचे वाले को हमने क्या कहा था, एफ ब्लॉक एलिमेंट्स, ठीक है। तो उनको इनर ट्रांजिशन क्यों कह रहे हैं? क्योंकि जो ट्रांजिशन एलिमेंट थे बीच वाले, उन्हीं में से निकाल के हम लाए थे उनको, तो इसलिए हम क्या कह रहे हैं, इनर ट्रांजिशन एलिमेंट्स। अब अगर ये आया है तो फिर वो एस ब्लॉक और पी ब्लॉक का भी पूछ सकते हैं, तो वो भी आपको ध्यान होना चाहिए। एस ब्लॉक को क्या कहते हैं? एस ब्लॉक को कहते हैं अल्कलीन मेटल्स, अल्कलीन या फिर alkaline earth metals, alkaline earth metals, ठीक है। ये नाम था एस ब्लॉक का। और पी ब्लॉक का नाम क्या था? पी ब्लॉक का एक और नाम था प्रिंसिपल एलिमेंट्स।
Principal elements. Alright, so ये हम लोगों ने कुछ क्वेश्चंस हम लोगों ने कर लिए हैं आज की क्लास में, और बाकी अभी क्वेश्चंस कंप्लीट नहीं है और हमें इस चैप्टर को अच्छे से रिवाइज करना है और क्वेश्चंस देखना है। तो ये थोड़े इजी क्वेश्चन मैंने लिए थे कि आपको रिवाइज हो। कुछ और ट्रिकी क्वेश्चंस और अच्छे क्वेश्चंस हम लोग देखेंगे नेक्स्ट क्लास में। Till then I will see you in the next class. Thank you very much students.
Subscribe करें हमारा Apex classes edutech YouTube channel, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आगे आने वाले सभी यूट्यूब वीडियोस की अपडेटेड नोटिफिकेशंस सबसे पहले आपको मिले। Apex classes edutech, subscribe now.